नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज का वीडियो जो है वो आ, कोई एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस को लेके नहीं है, लेकिन ये एक दिली ख्वाहिश थी कभी मन में जब मैं आदिवासी क्षेत्रों में काम करता था और काफ़ी काम किया हम लोगों ने, और मैं कई संगठनों में भी रहा हूँ जो आदिवासियों के लिए काम करते हैं, उनके बच्चों के लिए काम करते हैं। आदिवासी समाज का राष्ट्रपति बनने जा रहा है, तो एक मन में खुशी थी कि क्या हम लोग अपने जीवन में ऐसा देख पाएंगे। देखिए, मैं बताना चाहता हूँ कि जो आदिवासी होते हैं वो बहुत ही सहज, बहुत सरल होते हैं और बहुत ही नम्र स्वभाव के होते हैं। जंगलों में रहते हैं, पेड़ देवी देवता होते हैं और थोड़ी-थोड़ी दूरी पे परंपराएं बदलती आती हैं, लेकिन नेचर के क्लोज रहते हैं। और आदिवासियों का जो शोषण हुआ इस देश में, वो उसके बारे में कभी एक नया वीडियो बना के बताएंगे कि कैसे उनकी ज़मीनों को छीना गया, कैसे उनके जंगलों को छीना गया, और ये कैसे विषय रहे हैं जिसमें बहुत लंबी लड़ाई चली। और मैं अपनी तरफ से भी, मतलब मुझे मालूम है कि उनका नाम जब राष्ट्रपति के लिए आया तो मैंने नववर्ष की कुंडली में बताया था कि इस बार भारत की जो राष्ट्रपति हैं वो वापस महिला होंगी, और आदिवासी भी मुझे पता था कि आदिवासी राष्ट्रपति बनने जा रही हैं, लेकिन उसको हम लोगों ने वीडियो का शेप नहीं दिया। मालूम था, सिर्फ घटनाओं को देख के इंतज़ार कर रहे थे कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कुछ ऐसा करेंगे कि नहीं करेंगे, और वो किया उन्होंने। देखिए, मैं आप लोग को और बताना चाहता हूँ कि मोदी जी जब संघ के प्रचारक थे तो उन्होंने आदिवासी क्षेत्रों का काफ़ी भ्रमण किया हुआ है। तो आदिवासियों की जो समस्याएं रही हैं वो कहीं ना कहीं उनको पता है। लेकिन जैसा कहते हैं कि इस देश में जो देश की आबादी है उसमें 80 से 90 परसेंट जो लोग हैं वो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ओबीसी में आते हैं। ओबीसी का जहाँ तक सवाल है तो वो बहुत ही उन्नत कर चुका है, कुछ लोग बचे हुए हैं। और आदिवासियों को और अनुसूचित जनजाति को भी, अनुसूचित जनजाति और जाति को सरकार ने आरक्षण दे के उठाने का प्रयास किया। मैं इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहता हूं कि समाज से लोग काफ़ी आगे आए, लेकिन समाज के लिए पलट के कुछ नहीं किया। यदि ये हुआ होता तो मैं समझता हूं कि आज़ादी के 75 सालों में आदिवासी समाज काफ़ी ऊपर आ चुका होता। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने दो राज्य बनाए थे, एक छत्तीसगढ़ और दूसरा राज्य जो था बिहार से काट के बना था झारखंड। झारखंड में तो आदिवासी मुख्यमंत्री मिले, लेकिन छत्तीसगढ़ में एक भी आदिवासी मुख्यमंत्री नहीं मिला। लेकिन फिर भी तरक्की हुई, लेकिन आदिवासियों का शोषण हुआ दोनों राज्यों में। इसके लिए जहाँ तक मैं समझता हूँ कि कौन जिम्मेदार है, तो हम खुद जिम्मेदार हैं, मेरा ये मानना रहा है। और जो शोषण होता है, जो दबाया जाता है, मैं, मुझे खुशी है कि यदि मोदी जी इस एंगल से कुछ आदिवासी समाज और के लिए कुछ कर पाए, तो मैं अपनी तरफ से, अपने चैनल की तरफ से उनका विशेष धन्यवाद दूंगा कि कम से कम उन्होंने इनके बारे में सोचा। और ये बड़ी खुशी की बात होती है कि जब आदिवासी समाज से कोई राष्ट्रपति बनता है। देखिए, पिछले राष्ट्रपति जो थे वो Dalit समाज से थे और उसके पहले Dalit समाज से कई राष्ट्रपति बने हैं। और देखा जाए तो उन्होंने भी अच्छा काम किया, ऐसा नहीं है कि काम नहीं किया, लेकिन एक मन में खुशी थी कि चलो कभी ऐसा होगा तो एक खुशी मनाई जाएगी। अब मन में एक इच्छा और है कि क्या कोई आदिवासी इस देश का प्रधानमंत्री बनेगा। मैं समझता हूँ वो दिन भी दूर नहीं है कि आदिवासी समाज से लोग आगे आके इस देश की सेवा करेंगे, क्योंकि आज़ादी में जो योगदान रहा है वो योगदान मैं समझता हूँ आज़ादी के बाद भी डेवलपमेंट में भी रहा है। बहुत से आदिवासी ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियंस ने इस देश के लिए बहुत काम किया है और मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत खुशी का दिन है और कि श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जो है वो भारत की राष्ट्रपति बनेंगी। मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि ये आदिवासी समाज की हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ब्रह्मा कुमारी से भी जुड़ी हुई हैं। मैंने ब्रह्मा कुमारी के बारे में बताया था कि ये एक ऐसी संस्था है जो परमात्मा से जोड़ती है। द्रौपदी जी जो हैं वो भी उसको फॉलो करती हैं, ये मुझे मालूम था, लेकिन आज मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि कहीं ना कहीं वो भी ईश्वर के बहुत करीब हैं, परमात्मा के बहुत करीब हैं। और मैं समझता हूँ कि जैसा लोग कह रहे हैं कि उनका कार्यकाल कैसा होगा, मैं समझता हूँ कि उनका कार्यकाल बहुत अच्छा होगा, क्योंकि आदिवासी जो होते हैं वो सहज और सरल और नर्म दिल के होते हैं। उनको समस्याओं का पता रहता है, बोलते नहीं हैं। हमेशा आप ध्यान रखिएगा कि जो वन क्षेत्र का आदमी होगा वो कम बोलेगा, काम खूब करेगा लेकिन बोलेगा कम। मैं अपनी चैनल से द्रौपदी मैडम को बधाई देता हूँ। कुंडली के हिसाब से मुझे मालूम था कि इस बार एक महिला राष्ट्रपति बनेंगी और वही हुआ जो मैंने सोचा था। एक बार पुनः धन्यवाद, नमस्कार।